नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा CONSTIPATION यानी कि कब्ज की प्रॉब्लम्स के बारे में। होम्योपैथिक में एक छोटा सा कॉम्बिनेशन मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ। इस कॉम्बिनेशन में आपको चार मेडिसिन लेके आनी है और चारों मेडिसिन को किस तरह से बनाना है, किस तरह से हमें यूज़ करना है, साथ में एक मदर टिंचर की जानकारी देने वाला हूँ, किस तरह से आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है, कब तक रेगुलरली हम इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, ये जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूँ। इस वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखें। यदि आपको कब्ज की प्रॉब्लम है, परिवार में फैमिली में कोई कब्ज से लंबे समय से सफ़र कर रहा है, तो ये वीडियो उन तक आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं। दोस्तों, कब्ज एक ऐसी प्रॉब्लम्स है जिसमें व्यक्ति लाइफस्टाइल चेंज होने के कारण काफ़ी लंबे समय से सफ़र करते रहता है, कई तरह की मेडिसिन यूज़ करते रहता है, लैक्सेटिव यूज़ करते लग, करते रहता है, लिक्विड पैराफिन आता है एलोपैथिक में, वह मेडिसिन यूज़ करते रहता है, घरेलू उपाय कुछ होते हैं वह भी करते रहता है। जब तक मेडिसिन यूज़ करता है तब तक रिलीफ होता है और जैसे ही मेडिसिन यूज़ करना बंद कर देता है तो फिर से यह प्रॉब्लम्स हो जाती है। कई तरह के घरेलू उपाय में आंवला आता है, हर्रा आता है, भेड़ो आता है, इन चीज़ों का उपयोग करता रहता है। गर्म पानी सुबह सुबह पीता है तो कुछ समय तक रिलीफ होता है और फिर से उसे कब्ज की प्रॉब्लम हो जाती है। और कब्ज में जब तक मेडिसिन ली जाती है तब तक रिलीफ हो जाता है और फिर से यह प्रॉब्लम्स उन्हें हो जाती है। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ HOMEOPATHIC MEDICINE के बारे में कि यह मेडिसिन हमें किस तरह से यूज़ करनी है। तो चलिए जानते हैं सीधे कब्ज की प्रॉब्लम से रिलेटेड HOMEOPATHIC MEDICINE। पहले नंबर पे आपको लेके आनी है दोस्तों एलुमिना मेडिसिन। एलुमिना मेडिसिन आपको 200 पोटेंसी में लेके आनी है। एलुमिना स्पेशली कब्ज के केस में बहुत ही अच्छा काम करती है। यह एल्यूमिनियम धातु से बनाई जाती है। एलुमिना की मेडिसिन की यदि हम बात करें तो इसमें कब्ज की शिकायत व्यक्ति को काफ़ी लंबे समय से होती है। पेट एक बार में प्रॉपर साफ नहीं होता है, स्टूल बहुत ही ज़्यादा हार्ड होता है, स्टूल पास करने में काफ़ी दिक्कत होती है और एक बार में पेट साफ नहीं होता है, एक या दो दिन में जाना पड़ता है। कई बार फीलिंग्स ही नहीं आती कि पेट साफ करने जाना चाहिए। तो उन व्यक्तियों के लिए एलुमिना 200 पोटेंसी में यूज़ की जाती है। सबसे पहले नंबर पे आपको एलुमिना लेके आना है। दूसरे नंबर पे लेके आना है नक्स भूमिका। सभी लोग जानते हैं नक्स भूमि का यूज़ कब्ज को ठीक करने के लिए किया जाता है। जो बहुत ज़्यादा ऑयली वाली चीज़ खाते हैं, नॉनवेज का सेवन करते हैं, सिगरेट वगैरह पीते हैं, अल्कोहल का सेवन करते हैं, स्पाइसी फूड का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं, तो उसके कारण आगे चलते हुए ना कब्ज की शिकायत हो जाती है। तो उस कंडीशन में नक्स भूमि का यूज़ की जाती है। आपको 200 पोटेंसी में लेके आनी है। तीसरे नंबर पे मेडिसिन लेके आनी है दोस्तों साइलिशिया। यहाँ पे मैं एक पिक्चर लगा देता हूँ, आप देख लीजिए। साइलिशिया बहुत ही अच्छा काम करती है जिनको स्टूल बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो जाता है, स्टूल पास करने में बहुत ही ज़्यादा उन्हें वेग लगाना पड़ता है, यानी कि ताकत लगाना पड़ता है। कई बार व्यक्ति को एनीमिया तक देने की आवश्यकता होती है। आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो हॉस्पिटल में शिफ्ट हो जाते हैं, जिनका ऑपरेशन वगैरह होते रहता है, तो उन्हें एनीमिया दिया जाता है पेट साफ़ करने के लिए। उन्हें जाने की बिल्कुल इच्छा नहीं होती, एक बार में पेट प्रॉपर तरीक़ा से साफ़ नहीं हो पाता है।
हमने देखा है कि कई व्यक्तियों को स्टूल साफ करने के लिए इंस्ट्रूमेंट तक की सहारा लेना पड़ता है। उस कंडीशन में साइलिशिया बहुत ही अच्छा काम करती है। 200 पोटेंसी में लेके आना है और लास्ट मेडिसिन आपको सल्फ़र लेके आना है 200 पोटेंसी में। सल्फ़र का जो व्यक्ति होता है उसे बहुत ज़्यादा कब्ज की शिकायत हो जाती है, पेट एक बार में साफ़ नहीं होता है, बहुत ज़्यादा हार्ड स्टूल होता है, मीठा खाना बहुत ही ज़्यादा उस व्यक्ति को पसंद होता है। एक बार में पेट साफ ना होने के कारण जब भी स्टूल पास करने जाता है तो उसमें हल्का फुल्का दर्द भी हमें देखने को मिलता है, काफ़ी ताकत लगाता है, पानी की प्यास उसकी कम हो जाती है। तो ये चारों मेडिसिन आपको लेके आनी है और एक हंड्रेड एम एल की खाली बोतल लेके आनी है। बराबर मात्रा में इसे मिला लेना है, चाहे आप थर्टी थर्टी एम एल मिला लें या टेन टेन एम एल मिला के भी आप इसे अपनी फाइल में रख सकते हैं। इसका सेवन आपको चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को दिन में दो बार करना है। काफ़ी लंबे समय से समस्या है तो दिन में दो बार करेंगे क्रोनिक केस में, और एक्यूट समस्या है तो दिन में एक बार इस मेडिसिन का यूज़ करेंगे। साथ में एक मदर टिंचर बताने जा रहा हूँ, उसका भी सेवन आपको करना है। इस मेडिसिन को यदि हम बात करें रेगुलर यूज़ करने की तो पेट आपका पंद्रह दिन में टोटली साफ़ होने लगा, दस दिन में टोटली साफ़ होने लगा, तो दिन में एक बार इस मेडिसिन को कर दीजिएगा। ट्वेंटी फाइव डेज़ तक, एक महीने तक कंटिन्यू करें। आने वाले महीने में जब भी आपको तकलीफ है तो एक दो चार दिन आप ले सकते हैं, इसके बाद फिर इस मेडिसिन को आप बंद कर दीजिएगा। इस तरह से कब्ज की प्रॉब्लम को ठीक किया जाता है। साथ ही साथ मदर टिंचर आपको लेना है जिसका नाम है कैस्कारा सगाडा। मैं आप पिक्चर लगा देता हूँ। इस मेडिसिन का सेवन आपको आधे कप पानी में गुनगुने पानी से आपको इस मेडिसिन का लेना है, बीस बूंद सुबह और बीस बूंद शाम को। गुनगुने पानी से आप इस मेडिसिन का सेवन करते हैं तो कब्ज की शिकायत पूरी तरह से ठीक हो जाती है। दोस्तों, यदि आपको किसी भी तरह का कोई भी कंफ्यूजन है तो लाइव क्लिनिक में आप पूछ सकते हैं। यदि आप काफ़ी लंबे समय से परेशान हैं तो ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई, इसके मैं Whatsaap number दे देता हूँ, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।